बच्चों, अभी तक मैंने आपको व्हाट के, विच के, लुक के और मेक के मैंने बहुत सारे यूज़ बताए, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ सच का यूज़। सच का यूज़ बहुत जगहों पर किया जाता है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इसके यूज़ को समझते हैं। सबसे पहला जो यूज़ होता है सच का बोलने के लिए बहुत। जैसे तुम बहुत अच्छे लड़के हो, you are such a good boy, you are such a good boy. अगर सच के साथ एज लग जाए, एज सच, तो उसका मतलब हो जाता है इसलिए। जैसे तुम इंग्लिश बोलते हो इसलिए सब तुम्हारी तारीफ करते हैं। You speak English as such people praise you. You speak English as such people praise you. Such as, इसका मतलब होता है जैसे कि। जैसे मेरे पास कई सारे दोस्त हैं, जैसे कि गोली, गोगी और Pinku. I have many friends such as Goli, Gogi and Pinku. In such a way, ये बहुत बार आपने सुना होगा, इन सच अ वे, इसका मतलब होता है इस तरह से। जैसे वो इस तरह से सोच रहा था, he was thinking in such a way, he was thinking in such a way. Such that, इसका यूज किया जाता है ऐसा बोलने के सेंस में। जैसे वह ऐसा गायक है कि उसकी सभी के द्वारा प्रशंसा की जाती है। He is such a good singer that he is admired by all. देखो यहाँ पर सच आपको पहले लगाना है क्योंकि वो ऐसा सिंगर है, और की जब बोलना हो तब आपको दैट का यूज करना है, इसलिए हम बोलेंगे he is such a good singer that, मतलब इसलिए he is admired by all, तभी उसकी सभी प्रशंसा करते हैं। अब देखो सच का यूज ऐसा बोलने के सेंस में भी किया जाता है। जैसे ऐसे लोग झूठे होते हैं, आप बहुत बार बोलते हैं ऐसे लोग झूठे होते हैं, तो आप बोलते हो such people are liar, such people are liar. अब मैं आपको बताता हूं सो का यूज कब किया जाता है और सच का यूज कब किया जाता है। दोनों का मतलब होता है बहुत। जैसे अगर मुझे बोलना हो वो बहुत सुंदर है, मैं लड़की के बारे में बता रहा हूं, वो बहुत सुंदर है, तो मैं बोलूंगा she is so beautiful, she is so beautiful. लेकिन अगर मुझे बोलना है वो बहुत सुंदर लड़की है, अब उसी लड़की को मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ वो बहुत सुंदर लड़की है, तो मैं बोलूँगा she is such a beautiful girl, she is such a beautiful girl.
अब यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि मैंने बहुत सुंदर है तब मैंने सो को लगाया और बहुत सुंदर लड़की है तब मैंने सच का यूज़ किया। आपको एक बात ध्यान देनी है कि ब्यूटीफुल एक एडजेक्टिव है जो सो के साथ लग सकता है, लेकिन सो के साथ कोई नाउन हो, मतलब गर्ल एक नाउन है जिसके वजह से वो सो वहां पर नहीं लगा। यहाँ पर गर्ल है जिसके वजह से सच का यूज हुआ। सच के साथ गर्ल का यूज आप कर सकते हो, इसके साथ आप नाउन का यूज कर सकते हो, लेकिन सो के साथ नाउन का यूज नहीं कर सकते। सच अ गो, इसका मतलब होता है बहुत मजा आना। जैसे तुम्हें हमारे साथ कंसर्ट में आना चाहिए, बहुत मजा आएगा। You should come with us to the concert. It's going to be such a go. It's going to be a such a go. No such thing, इसका मतलब होता है पूरा ना होना। जैसे कोई भी व्यक्ति पूर्ण नहीं होता, ऐसी कोई बात नहीं है। There is no such things as a perfect person. There is no such things as a perfect person. Such is life, इसका मतलब होता है ऐसा ही होता है। जैसे मुझे प्रमोशन नहीं मिला जो मुझे चाहिए थी, लेकिन ऐसा ही होता है। I didn't get the promotion I wanted but such is life, मतलब ऐसा ही होता है। मुझे प्रमोशन नहीं मिला जो मुझे चाहिए था, लेकिन ये ऐसा ही होता है। I didn't get the promotion I wanted but such is life. तो ये थे हमारे आज के सच के ऐसे यूज जहां जहां पर सच के आगे कोई वर्ड्स लगते हैं तो उसके मीनिंग्स बदल जाते हैं। सो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अगर इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए उन लोगों तक जिनको इनकी ज़रूरत है।